जैसा कि आपको पता है कि इंडिया की Cabinet Committee for Security जनवरी 2020 में 62 Airbus C295 transport aircraft की परचेज का ऑर्डर देने वाली है, जिनकी कॉस्ट लगभग 2 बिलियन यूएस डॉलर्स होगी। ये डील Indian Armed forces के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इससे Indian Air Force की पावर बहुत बढ़ जाएगी। आज के इस Guarding India के वीडियो में हम आपको Airbus C295 transport aircraft की सभी खूबियों के बारे में बताएंगे, बट उससे पहले आप में जो भी व्यूअर हमारी वीडियो देख रहा है, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। तो स्टार्ट करते हैं फिर। लेकिन C295 के बारे में बात करने से पहले हम ये जान लेते हैं कि Indian Air Force को इस नए transport aircraft की ज़रूरत क्यों पड़ी। अभी Indian Air Force के पास 57 Hawker Siddeley H S seven four eight aircrafts हैं, जो कि नाइनटीन सिक्सटीज़ में बने हैं और अभी ये बहुत ही ज़्यादा पुराने हो चुके हैं। इसीलिए इन पुराने H S seven four eight aircrafts को रिप्लेस करने के लिए Indian Air Force 2012 से ही नया transport aircraft ढूंढ रहा है और फाइनली Indian Air Force ने Airbus के C295 aircraft को सेलेक्ट किया है। Airbus C295 एक न्यू जनरेशन tactical airlifter है, जो कि बहुत ही ज़्यादा रिलायबल है और बहुत सारे मिशन एक साथ परफॉर्म कर सकता है। C295 aircraft India के किसी भी क्लाइमेट में, चाहे वो राजस्थान की गर्मी हो या हिमालय का बर्फीला इलाका या फिर इंडियन ओशन में अंडमान आइलैंड, इन सभी इलाकों में C295 aircraft दिन या रात किसी भी समय आसानी से ऑपरेट कर सकता है। C295 aircraft को ये कैपेबिलिटी मिलती है इसके विंगलेट से, जो कि इस एयरक्राफ्ट की हैंडलिंग को बहुत ही ज़्यादा आसान कर देती है। इसके अलावा C295 aircraft में दो Pratt and Whitney Canada P W one two seven G turboprop engine लगे होते हैं, जो कि कनाडा में बने हुए बहुत ही ज़्यादा फ्यूल एफिशिएंट इंजन है। अपने विंगलेट्स वाले विंग्स, एफिशिएंट इंजन्स और स्ट्रेच्ड बॉडी के चलते C295 अपने बराबर के किसी भी एयरक्राफ्ट से ज़्यादा पेलोड ज़्यादा दूरी तक ले जा सकती है। इतना ही नहीं, इंडिया ने लेह जैसे इलाकों के लिए जहां हॉट और ह्यूमिड वेदर होता है और जहां बाकी एयरक्राफ्ट जैसे कि A N thirty two, I L seventy six बहुत कम पेलोड ले जा सकते हैं और बहुत मुश्किल से फ्लाई करते हैं, वहां C295 aircraft ना सिर्फ ज़्यादा सेफ्टी से बट बहुत ज़्यादा पेलोड ले जा सकते हैं, बल्कि लगभग 4% फ्यूल की भी बचत करता है। C295 aircraft किसी भी अनप्रिपेयर्ड एयर स्ट्रिप पर लैंड कर सकता है, जहां Indian Air Force के बड़े एयरक्राफ्ट जैसे कि सी सेवेंटीन ग्लोब मास्टर और I L seventy six Gajraj land नहीं कर सकते हैं। मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि C295 aircraft six ton payload के साथ 3700 किलोमीटर तक जा सकता है और एक बार में लगातार 11 घंटे तक फ्लाई कर सकता है। अपने 6 टन लोड कैपेसिटी के चलते C295 aircraft या तो 71 फुल्ली आर्मर्ड जवान या 50 पैरा कमांडोज या कार्गो के पाँच पैलेट्स ले जा सकता है। C295 aircraft का कैबिन अपनी क्लास का सबसे लंबा केबिन है, जिसकी लेंथ 12.7 मीटर्स होती है। इस लंबे केबिन के चलते ही C295 aircraft में 71 फुल्ली आर्मर्ड सोल्जर्स या पाँच बड़े कार्गो पैलेट्स ले जा सकते हैं, जिससे सीधे रियर रैंप डोर से एनिमी एरिया में उतारा जा सकता है। इसके अलावा C295 aircraft में केबिन में पैरा कमांडोज एक साथ दो से ज़्यादा मारुति जिप्सी लेकर जा पाएँगे, जिससे उन्हें एनिमी पोजीशन पर सर्जिकल स्ट्राइक करने में बहुत ही आसानी हो जाएगी। अब बात करते हैं C295 की सबसे बड़ी कैपेबिलिटी, जिसके चलते ये Indian Air Force का फेवरेट बना। C295 aircraft में short take off and landing यानी STOL कैपेबिलिटी होती है और इसका लैंडिंग गियर बहुत ही ज़्यादा मजबूत होता है, जिससे ये किसी भी खराब इलाके और मैदान एयर स्ट्रिप पर लैंड कर सकता है। एक C295 aircraft को लैंड करने के लिए सिर्फ 670 मीटर्स यानी एक किलोमीटर से भी कम का अनप्रिपेयर्ड रनवे चाहिए। इसीलिए C295 aircraft किसी भी इलाके में आसानी से लैंड कर सकता है जहां बाकी एयरक्राफ्ट्स नहीं जा पाते। इसके अलावा C295 में एक ग्लास कॉकपिट होती है और इसमें चार बड़े LCD पैनल्स लगे होते हैं, जो कि नाइट विजन गॉगल्स के साथ फुल्ली कंपैटिबल होते हैं। LCD पैनल्स और नाइट विजन के इस कॉम्बिनेशन के चलते C295 aircraft के पायलट को दिन और रात दोनों में ही सारी इंफॉर्मेशन LCD पर दिखती हैं और वो बहुत आसानी से अपना मिशन कंप्लीट कर सकता है। यही नहीं, C295 में Collins aerospace ProLine fusion technology लगी होती है, जो कि पायलट को किसी भी सिचुएशन में सारा डेटा हेड अप डिस्प्ले पर प्रोवाइड करती है। आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि C295 India का ऐसा पहला एयरक्राफ्ट होगा जिसमें सिविल और military दोनों ही तरह के सिस्टम्स लगे होंगे, जिससे किसी भी कॉमर्शियल एयरपोर्ट से भी आसानी से ऑपरेट कर सकता है। अपनी इन्हीं खूबियों के चलते C295 aircraft बहुत सारे मिशंस में यूज़ किया जा सकता है। C295 aircraft का मेन मिशन होता है tactical transport, यानी ट्रूप्स, एम्यूनिशन और बाकी सप्लाईज को फॉरवर्ड एयर बेसेस जैसे कि लेह और चुशुल तक ले जाना। C295 aircraft para commandos को एयर ड्रॉप करने के लिए यूज़ किया जाता है और इसमें A22 bundles container delivery system लगा होता है, जिससे C295 बहुत तेजी से वेपन और एम्यूनिशन को एनिमी एरिया में एयर ड्रॉप कर सकता है। इसके अलावा C295 aircraft को बहुत से रोल्स जैसे कि ISR मिशन यानी दुश्मन के सर्विलांस में, aerial tanker, maritime surveillance platform यानी एनिमी शिप्स और सबमरीन्स को ट्रैक करने में, सिग्नल इंटेलिजेंस यानी दुश्मन की कम्युनिकेशन सुनने में, एवैक सिस्टम एयरक्राफ्ट की तरह वीआईपी transport और मेडिकल इवैक्यूएशन मिशन में भी यूज किया जा सकता है। अभी इंडिया एक साथ 62 Airbus C295 aircraft खरीद रहा है, जिसमें से 16 एयरक्राफ्ट डायरेक्ट यूरोप से फ्लाईवे कंडीशन में बनकर आएंगे और बाकी 46 C295 aircrafts को इंडिया में Airbus और टाटा ग्रुप के ज्वाइंट वेंचर द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाएगा। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि अगले 10 साल के अंदर ही Indian Air Force के A N thirty two transport planes भी पुराने हो जाएंगे और उन्हें भी C295 बड़ी आसानी से रिप्लेस कर सकता है। इसीलिए कुछ एक्सपर्ट्स के अनुसार Indian Air Force फ्यूचर में टोटल 100 से भी ज़्यादा C295 aircraft order कर सकती है। आखिर में मैं आपसे सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगा कि Airbus C295 एक बहुत ही एडवांस और कॉम्बैट प्रूवन एयरक्राफ्ट है और इसके Indian Air Force सर्विस में आने के बाद Indian Armed forces की एरियल transport कैपेबिलिटी बहुत बढ़ जाएगी। इसी के साथ इस वीडियो को हम यहाँ पर एंड करते हैं। वीडियो को अगर आपने यहाँ तक देखा है तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना अति आवश्यक है। हम आपके लिए इसी तरह डिफेंस रिलेटेड वीडियोस लाते रहेंगे। मिलते हैं आपसे फिर एक नई वीडियो में। जय हिंद।